Hi everyone, welcome back to another new video आजकल हर कोई अपना बिजनेस करना चाहता है चाहे वो बिजनेस बड़ा हो, चाहे वो बिजनेस छोटा हो और आप तो जानते ही हो कि कोई भी बिजनेस आप करो आपको उसमें सबसे पहले इन्वेस्टमेंट करना पड़ेगा और यदि आप फ्लेक्स प्रिंटिंग का बिजनेस करना चाहते हो तो आज की ये वीडियो एस्पेसल आपके लिए है क्योंकि आज की इस वीडियो मैं आपको बताने वाला हूँ कि flex printing का business करने में आपको किन सब चीजों के ज़रुत परने वाली है और आपको कितना invest करना परेगा और यहां पर मैं आपको एक बात बता दूँ कि यदि आप flex printing का business करना चाहते हो तो आपको थोड़ा भहुत तो flex printing का knowledge होना चाहिए जैसे कि flex printing को कैसे चलाते हैं, designing कैसे बनाते हैं तो यदि आप owner बनोगे तो उतना तो आपके पास knowledge होना ही चाहिए ताकि आप अपने business को proper तरीके से चला सको तो अब हम बात कर लेते हैं कि flex printing का business करने के लिए आपको किन सब चीजों की जरुरत परने वाली है तो आपको जो सबसे पहला जरुरत पड़ेगा वो है आपका flex machine जिस पर आप flex printing करोगे तो आपको एक machine लेना पड़ेगा और यदि आप market में नया machine लेते हों कम से कम 12-13 ला जैसा machine होगा जिस condition में आपका machine होगा वैसा आपको second hand machine का rate भी होगा तो आप second hand भी market से उठा सकते हो और यदि आप new flex machine को purchase करना चाहते हो तो तक्रीवन आपको 12-13 लाग के आसपास में एक नई machine आती है और वो भी इससे उपर भी हो सकता है क्यूंकि आप जिस तरीके का machine ल पड़ेगा अब मीडिया कहीं सारे quality में आते हैं normal आता है जी फ्लैक्स आता है इस्टार फ्लैक्स आता है बैकलिट आता है कहीं तरह के फ्लैक्स भी आते हैं लेकिन आपका business अभी starting का business है तो आप को सिस करिए कि आप normal flex क्या यूज किजिए क्योंकि वह आपको सस्ता भी तो आपको सिटी में जिस साइज का भी ज्यादा डिमांड है वैसे हमारे यहां देखा जाए तो हम तो हर साइज में फ्लैक्स रखते हैं चार फूट पांच पूट शेफूट आप मतलब सब साइज का हमारे यहां आपको फ्लैक्स मिलता है लेकिन अभी आपका business नया है तो आपको कम से कम 2 या 3 साइज में आप चाहे तो रख सकते हैं जैसे 8 फूट हो गया 6 फूट हो गया या 10 फूट हो गया इस पर प्रिंट जोर के भी निकाल सकते हैं तो आप कोशिश करें कि पहले जब आप business से start करते हो तो 2-3 साइज में मंगवा सकते हैं उसके बाद जो आप जासले हमारा प्लाक स short ये चार निकलता है तो आपको इन 222 ए चार इंक हरी Story सकते हो खरीज सकते हो तो आपको यह चार इंक क्ना पड़ेगा क्योंकि यह आपके फ्लैक्स प्रूंटिंग में यूज किया जाता है उसके बाद आपको जरुत पड़ेगा एक system का क्योंकि system में आपको printing software रखना पड़ेगा और उसी software से आप अपने machine को handle करोगे कि आपको कितना print चलाना है नहीं चलाना है का पाउस करना है वो आप printing software से ही करद पाऊगे तो आपको जरुत पड़ेगा एक system का तो आपको उसके लिए एक system भी बैठाना पड़ेगा तो यह मैंने आपको मोटा मोटी बता दिया है कि जो आपको खरीदना ही पड़ेगा इसके बिना आपको बिजनेस नहीं चल पाता तो मैंने आपको यह सारे चीज़ बता दिये हैं उसके बाद रहागे आपका designing designing के लिए यदि आपको ख रख सकते हैं लेकिन यदि आपको नया बिजनेस है और यह आपको designing भी आता है फ्लैक्स प्रिंटिंग भी चलाना आता है तो आप दोनों काम को अकेले भी हैंडल कर सकते हो लेकिन यदि आपका काम ज्यादा है आपको लगके रखने के ज़रूत है तो आपको चलना शुरू हो जाएगा तो आपको बिजनेस का आइडिया भी आता रहेगा तो उस हिसाब से आप अपने बिजनेस को ग्रो भी कर पाएंगे और जो चोटे मोटे चीजों का जरुत पड़ेगा वह आप खुद भी समझ जाओगे तो बस आज की वीडियो में बस इतना ही तब तक के लिए बायन टेक केर मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में